नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है राइस स्मार्ट के प्लेटफॉर्म पर। हम लोग आज एक बहुत छोटा सा टॉपिक है, पर्यायवाची शब्द। शब्द निर्माण की प्रक्रिया में पर्यायवाची शब्द बहुत महत्वपूर्ण है और पर्यायवाची शब्द सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो पर्यायवाची शब्द में मेनली शब्दों के जो अलग-अलग शब्द हैं उनसे संबंधित पढ़ना होता है। शब्द दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक समूह को आप शब्द कहते हैं। अर्थ के आधार पर शब्द के चार भेद होते हैं, एकार्थी, अनेकार्थी, विपरीतार्थी या पर्यायवाची शब्द। तो पर्यायवाची शब्द किसी भी भाषा की सबलता को दर्शाते हैं, मतलब पर्यायवाची शब्दों के प्रयोग से भाषा मजबूत होती है। जिस भाषा में जितने अधिक पर्यायवाची शब्द होंगे वह उतना ही सबल और सशक्त भाषा हो जाए। इस दृष्टि से संस्कृत सर्वाधिक संपन्न भाषा है, क्योंकि पर्यायवाची शब्द सबसे ज्यादा संस्कृत भाषा में है। भाषा में पर्यायवाची शब्दों के प्रयोग से पूर्ण अभिव्यक्ति की क्षमता आती है। देखो, अगर किसी को बहुत अच्छा पर्यायवाची शब्दों का याद है तो उसकी संप्रेषण कौशल आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा रहता है। इन्हें प्रतिशब्द या समानार्थक शब्द भी कहते हैं। व्यवहार में पर्याय या पर्यायवाची शब्द ही अधिक प्रचलित है। पर्याय का अर्थ होता है समान होता है, अतः पर्यायवाची शब्द से तात्पर्य है समान अर्थ वाला शब्द। क्या कहते हैं भाई? समान अर्थ वाला शब्द, अर्थ के लगभग समानता रखने वाला शब्द पर्यायवाची या समानार्थी शब्द कहलाता है। अब जो महत्वपूर्ण जो सूची आती है पर्यायवाची शब्दों की, हम लोग उसको देख रहे हैं। सबसे पहला शब्द है अंक। अंक माने क्या होता है? अंक माने हम लोग संख्या जानते हैं, गिनती जानते हैं, अंक माने क्रमांक जानते हैं, अंक माने निशान या चिन्ह या छाप के रूप में भी स्वीकार करते हैं। ठीक है, अंक का संख्या, गिनती, क्रमांक, निशान, चिन्ह, छाप, तो ये इसे अंक। अंकुर क्या होता है? अंकुर माने होता है कोपल, अखुआ जाना कहते हैं। बीज जो है अखुआ गया है, कल्ला पड़ जाना। नवोदित जो होता है उसे भी अंकुर कहते हैं, है ना। कलिका, कलिका होना, गभा जाना, ये सारे शब्द जो है हम अंकुर के लिए प्रयोग करते हैं। इसी तरह जो अंकुश होता है, अंकुश माने प्रतिबंध होता है। अंकुश माने क्या होता है? प्रतिबंध, रोक, दबाव, रुकावट, नियंत्रण के लिए हम अंकुश शब्द का प्रयोग करते हैं। इसी तरह अंग का बताइए आप लोग। अंग माने अवयव होता है, अंश होता है, काया होता है। अंग माने क्या होता है? काया, हिस्सा होता है, है ना, भाग होता है, खंड होता है, उपांश होता है, घटक होता है, टुकड़ा होता है या तन भी। अंग को तन भी कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? तन भी कहते हैं। इसी तरह अग्नि का क्या होता है भाई? आग होता है, अनल होता है, पावक होता है, जात वेद होता है।
याद कर लेना, आपकी परीक्षा में अग्नि का जात वेद बहुत पूछा हुआ है। कृषाणु होता है, वैश्वानर भी अग्नि को कहते हैं। अग्नि को क्या कहते हैं? वैश्वानर। हुताशन भी कहते हैं और रोहिताश भी कहते हैं। रोहिताश भी अग्नि को कहते हैं। इसी तरह जो अचल होता है, अचल माने क्या होता है? पल्लू होता है, छोर होता है, क्षेत्र होता है। कहते हैं ना इस अंचल, अंचल पढ़ते हैं। अंचल माने होता है पल्लू, छोर, क्षेत्र, अंत, प्रदेश। आंचल कहते हैं जिसको किनारा कहते हैं, है ना। अचानक माने क्या होता है? अकस्मात, अनायास, एकाएक, देवयोग। कई बार आपके जीवन में कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जो अनायास ही घट जाती हैं, जीवन रुक सा जाता है, है कि नहीं? अकस्मात, अनायास, एकाएक, देवयोग। इसी तरह अटल है। अटल का क्या मतलब होता है? अडिग, स्थिर, पक्का, अटिल, स्थिर, पक्का। क्या होता है भाई? पक्का, दृढ़, अचल, निश्चल, गिरी, शैल, नगा, ये अटल शब्द के लिए आता है। आकुल माने क्या होता है? आकुल माने होता है व्यग्र। क्या होता है आकुल माने? व्यग्र, बेचैन, है ना, क्षुब्ध, बेकल। इसी तरह आकृति होता है, आकार, चेहरा, मोहरा, नयन नक्श, डील डोल, आकृति कहते हैं। किसी व्यक्ति की आकृति कैसी है, उसका आकार कैसा है, चेहरा मोहरा कैसा है, डील डोल कैसा है उसका, है ना, डील डोल, नयन नक्श कैसा है, हम इसको क्या कहते हैं? पर्यायवाची। आदर्श क्या होता है? आदर्श के लिए कितने शब्द हैं भाई? देखिए, प्रतिरूप कहते हैं, प्रतिमान। तो आज प्रतिमान मैले हो गए हैं। मानक एक शब्द है, मानक नमूना भी हम इसको आदर्श के रूप में कहते हैं कि नमूना है। आलसी माने क्या होता है भाई? चलो, निठल्ला, बैठा ठाला, ठलुआ, सुस्त, निकम्मा, काहिल। हैं, तुम बड़े काहिल आदमी हो, मतलब तुम बड़े आलसी आदमी, ऐसा कहते हैं। इसी तरह चलो एक शब्द है आयुष्मान। आयुष्मान को क्या कहते हैं? चिरायु, दीर्घायु, शतायु, है ना, दीर्घजीवी, चिरंजीवी, दीर्घजीवी और चिरंजीवी कहते हैं। इसी तरह आज्ञा शब्द है, आदेश से बना है। आदेश, निदेश, फरमान, हुक्म, अनुमति, मंजूरी लेनी पड़ती है आज्ञा, है ना, स्वीकृति, सहमति, इजाजत, आज्ञा शब्द के लिए होता है। आश्रय माने क्या होता है? सहारा, आधार, भरोसा, अवलंब, प्रश्रय। हम लोग क्या कर रहे हैं भाई? पर्यायवाची, महत्वपूर्ण पर्यायवाची जो शब्दकोश हैं उनको पढ़ रहे हैं और याद कर रहे हैं। तो अगला है आख्यान। आख्यान जिसे हम लोग पहले कहते थे कहानी, वृत्तांत, कथा, किस्सा, इतिवृत्त।
है ना। बीती हुई घटनाओं को जब हम क्रमवार याद करते हैं तो उसे आख्यान के रूप में प्रस्तुत करते हैं। अच्छा तो बताओ, आधुनिक एक शब्द है, आधुनिक को क्या कहेंगे? अर्वाचीन। अर्वाचीन को क्या कहते हैं? आधुनिक कहते हैं, नूतन कहते हैं, नव्य कहते हैं, वर्तमान कालीन कहते हैं। आधुनिक को क्या कहते हैं? वर्तमान कालीन, नवीन, अधुनातन। इसके जो पर्यायवाची शब्द हो गए अनुधा, अधुनातन, नवीन, वर्तमान कालीन, नव्य, नूतन, अर्वाचीन। आवेग क्या होता है भाई? आवेग माने होता है तेजी, स्फूर्ति, जोश, त्वरा, तीव्र, फुर्ती, चपलता, कि आपके शरीर में आवेग के रूप में आता है। आभूषण किसे कहते हैं भाई? जैसे गहना, विभूषण, भूषण, अलंकार, जेवर, आभरण, मंडन, है ना, ये कहते हैं। आलोचना, अभी अभी एक शब्द आया था, समीक्षा, टीका, टिप्पणी, नुक्ताचीनी, समालोचना, इसके पर्यायवाची शब्द है। आलोचना, समीक्षा, टीका, टिप्पणी, नुक्ताचीनी, समालोचना, इसके पर्यायवाची शब्द है। महत्वपूर्ण शब्द है, याद कर लेना। इंदिरा किसे कहते हैं? लक्ष्मी, रमा, श्री, कमला को। इंदिरा किसे कहते हैं? लक्ष्मी, रमा, श्री, कमला को। इच्छा, इच्छा माने होती है लालसा, कामना, चाह, मनोरथ। ईहा, इस, इप्सा, इप्सा को भी इच्छा ही कहते हैं, इप्सा, और आकांक्षा भी कहते हैं। इच्छा को क्या कहते हैं? आकांक्षा कहते हैं। इसी तरह जो इंद्र है, इंद्र के लिए क्या होता है? महेंद्र, सुरेंद्र, सुरेश, पुरंदर, देवराज, ये भी बहुत पूछता है, देवराज और पुरंदर, मधवा और पाक शासन। हम्म, इंद्राणी किसे कहते हैं? शची को, इंद्रवधु को, महेंद्री को, इंद्रा को, पोमोली को, शतावरी को, है ना, शतावरी को भी इंद्राणी कहते हैं। इनकार, इनकार माने होता है अस्वीकृति, निषेध, मनाही, प्रत्याख्यान, है ना। इच्छुक माने होता है अभिलाषी, लालायित, उत्कंठित, आतुर। इशारा होता है संकेत, इंगित और निर्देश। इंद्रधनुष होता है सुरचाप। इंद्रधनुष क्या होता है? सुरचाप, इंद्रधनु, चक्रचाप, सप्तवर्ण धुन, है ना, इंद्रधनुष होता है सप्तवर्ण धुन, है ना। इंद्रपुरी होता है देवलोक को कहते हैं, अमरावती को कहते हैं, इंद्रलोक को कहते हैं, देवपुरी और सुरपुर कहते हैं। इंद्रपुरी सुरपुर को भी कहते हैं। इसी तरह ईख के क्या क्या नाम है? ईख को गन्ना भी कहते हैं, ऊख भी कहते हैं, रसदंड भी कहते हैं, रसाल भी कहते हैं, पेंडी कहते हैं, रसद भी कहते हैं। ईमानदार माने होता है सच्चा, निष्कपट, सत्यनिष्ठ और सत्यनारायण, है ना। और ईश्वर, परमात्मा, परमेश्वर, ईश, ओम, ब्रह्मा, अलख, अनादि, अज, ये सब हम क्या होता है भाई? ईश्वर के रूप में आते हैं।
नेक्स्ट है उचित। उचित माने होता है ठीक है, सम्यक है, सही है, उपयुक्त है, वाजिब है। उत्कर्ष होता है उन्नति के रूप में, उत्थान के रूप में, अभ्युदय के रूप में, उन्मेष के रूप में। उन्नति, उत्थान, अभ्युदय, उन्मेष। इसी तरह उत्पात जो होता है, लोग मचाते हैं, वो क्या होता है? दंगा होता है, उपद्रव होता है, फसाद होता है, उर्दंग होता है, गड़बड़ होता है, उधम होता है। उत्पात, दंगा, उपद्रव, फसाद, हुड़दंग, गड़बड़, उधम। उत्सव होता है समारोह के लिए आयोजन, पर्व, त्योहार, मंगल कार्य, जलस। हम्म जलसा होता है उत्सव। उत्साह होता है जोश, उमंग, हौसला, उत्तेजना। उत्सुक होता है आतुर, उत्कंठित, व्यग्र, उत्कंठ, रुचि और रुझान के रूप में आता है। उदार जो होता है उदात्त होता है, सहृदय होता है, महामना होता है, महाशय होता है, दरिया दिल। क्या बड़े दरिया दिल है। उदाहरण के लिए क्या क्या शब्द होता है? उदाहरण को कहते हैं मिसाल, नमूना देना, दृष्टांत कहना, निदर्शना करना, है ना, उद्धरण देना, इसे क्या कहते हैं? उदाहरण देना। उद्धरण, निदर्शन, दृष्टांत, नमूना, मिसाल, बहुत पूछता है ये भी। उद्देश्य क्या है? प्रयोजन, ध्येय। ध्येय होता है। उद्देश्य क्या होता है? प्रयोजन, ध्येय, लक्ष्य, निमित्त, मकसद, हेतु। हेतु माने कारण होता है, किसी चीज को करने के कारण क्या है। प्रतिभा, व्युत्पत्ति और अभ्यास, तीन चीजें आती हैं। उन्मूलन होता है निरसन, अंत और साधन होता है। उपकार का क्या होता है भाई? परोपकार, अच्छाई, भलाई, नेकी, हित, उद्गार, कल्याण के रूप में आता है। इसी तरह जो ऋषि होते हैं, ऋषि, मुनि, महिषी, महात्मा, साधु, संत, संन्यासी, मंत्र, दृग्, है ना, ये सब ऋषि के लिए। रिद्धि किसे कहते हैं भाई? बढ़ती, बढ़ोतरी, वृद्धि, संपन्नता, समृद्धि। रिद्धि बढ़ती, बढ़ोतरी, वृद्धि, संपन्नता, समृद्धि। इसी तरह एकता, एकता मन क्या होता है? सहमति, एकत्व, मेल जोल, समानता, एक रूपता, एक सूत्रता। ठीक है, एकता के लिए होता है। एहसान जो है, तो आप लोग जीवन में कहते हैं आपका बहुत बड़ा एहसान है। एहसान को हम लोग आभार भी कहते हैं, कृतज्ञता भी कहते हैं, अनुग्रह भी करते हैं। अनुग्रह शब्द बहुत अच्छा शब्द है कि हम किसी की बात को, किसी के एहसान को, किसी के किए हुए कार्य का हम क्या करते हैं? अनुग्रह करते हैं। एकांत क्या होता है? सुनसान, शून्य, सूना, निर्जन, जहां जन नहीं होते, विजन, इसको सुनसान कहते हैं। एकाएक मतलब होता है अकस्मात, अचानक, सहसा, एकदम। ऐस माने होता है विलास, अयासी, सुख, चैन। ऐश्वर्य होता है वैभव, प्रभुता, संपन्नता, समृद्धि, संपदा। ऐच्छिक होता है स्वेच्छाकृत, वैकल्पिक और अख्तियारी, है ना, अख्तियार के रूप में आता है। किसके रूप में आता है? अख्तियार के रूप में।
नेक्स्ट है ओज। ओज माने क्या होता है भाई? दम होता है, जोर होता है, पराक्रम होता है, बल होता है, शक्ति होता है, ताकत होता है। ओझल माने अंतर्ध्यान, तिरोहित होता है, दृश्य होता है, लुप्त होता है और गायब। ओस माने होता है तुषार, हिमकण, हिमशीकर, हिम बिंदु, तुहीन कण, तुहीन कण होता है। ओठ माने ओठ होता है, अधर होता है, ओष्ठ होता है, दंतरक्ष होता है, रक्षक होता है, दंत रक्त रक्षत होता है, तुहीन कण। और और माने होता है अन्य, दूसरा, इतर, भिन्न, अधिक, ज्यादा, तथा। और का क्या क्या होता है भाई, क्या प्रयोग कर लेते हैं? अन्य, दूसरा, इतर, भिन्न, अधिक, ज्यादा। और औषधि को क्या कहते हैं? दवा, दवाई, औषध, औषध के रूप में स्वीकार करते हैं, है ना। अब आ जाइए नेक्स्ट, क वाले वर्ण कौन कौन से हैं? जैसे कमल को क्या क्या कहते हैं? कमल, सरोज, जलज, पंकज। कमल, सरोज, जलज, पंकज, नीरज, वारिज, अंबुज, अंबुज, अब्ज। कर्ण को क्या कहते हैं? अंगराज, सूर्यसुत, अर्कनंदन, राधेय, सूतपुत्र, रविसुता, आदित्यनंदन कर्ण को कहते हैं। कली माने क्या होता है? मुकुल, जालक, ताम्रपल्लव, कलिका, कोरम, नवपल्लव कहते हैं, ठीक है। इसके बाद कल्प वृक्ष है, कल्पतरु भी कहते हैं, कल्पशाल भी कहते हैं, कल्पद्रुम भी कहते हैं। कल्प वृक्ष को कल्पद्रुम भी कहते हैं, कल्प पादप भी कहते हैं, कल्प विटप भी कहते हैं, कल्प विटप भी कहते हैं। इसी तरह कन्या माने होता है क्या? कुमारिका, बालिका, किशोरी, बाल। कठिन का होता है दुर्भेद, जटिल, दुरूह। कंगाल का होता है निर्धन, गरीब, अकिंचन, दरिद्र। कंगाल, निर्धन, गरीब, अकिंचन और दरिद्र होता है। कमजोर का होता है दुर्लभ, निर्बल, अशक्त और क्षीण। कुटिल का होता है छली, कपटी, धोखेबाज, चालबाज। जो छली होता है, छली, कपटी, धोखेबाज, चालबाज। काक माने होता है काग, वायस, पिशुन। पिशुन ये पूछा गया है, काक माने कौआ होता है, तो कौआ को पिशुन भी कहते हैं, करठ भी कहते हैं, करठ भी कहते हैं, याद कर लेना। पिशुन आपसे पूछा हुआ है परीक्षा में। कुत्ता का क्या होता है? कुकुरा होता है, श्वान होता है, सुनक होता है, कुकुर होता है, है? और कबूतर का कपोत, रक्तलोचन, हारित और पारावल। पारावल भी आपसे परीक्षा में बहुत बार पूछा हुआ है, कबूतर का पारावल होता है। ख से कृतज्ञ, कृतज्ञ एक शब्द है, आभारी, उपकृत, अनुग्रहित, ऋणी, कृतार्थ, एहसानमंद। केला होता है रंभा, कदली, वारण, अशुत्मक फला, भानुफल, कास्टली फल, है ना। क्रोध का होता है गुस्सा, अमर्ष, अमर्ष माने होता है गुस्सा, ये बहुत बार पूछा हुआ अमर्ष। रोष, कोप, आक्रोश, ताव। करुण का होता है दया, करुण का क्या होता है? दया, तरस, रहम, आत्मीय भाव। हम्म? इसके बाद है गरुण, गरुण का क्या होता है? खगेश्वर होता है, सुपर्ण होता है, वैतनीय होता है, नागांतक होता है। नागांतक, गरुड़ को क्या कहते हैं? नागांतक भी कहते हैं। गौरव को क्या कहते हैं? मान, सम्मान, महत्व, बड़प्पन। जो आदमी गौरव होता है, गौरव के लिए मान, सम्मान, महत्व और बड़प्पन। गंभीर का होता है गहरा, अथाह, अतः। गांव का होता है ग्राम, मौज, पूर्वा, बस्ती, देहात। गृह का होता है घर, सदन, ये भी पूछा हुआ है, घर भी पूछा हुआ है, सदन भी पूछा हुआ है, निकेतन भी पूछा, आलय, मकान, गेह, गेह और शाला भी पूछा हुआ। हम्म। गीदड़ का श्रृंगाल होता है, शियार होता है, जम्बुक होता है। जम्बुक माने भी हम क्या कहते हैं भाई? गीदड़ कहते हैं। गुप्त माने निभृत, अप्रगट, गूढ़, अज्ञात, परोक्ष होता है। गति माने हाल होता है, दशा होता है, अवस्था होता है, स्थिति होता है, चाल होता है, रफ्तार होता है। गंगा माने को हम क्या क्या कहते हैं, ये भी पूछा हुआ, भागीरथी, देव सरिता कहते हैं, मंदाकिनी कहते हैं, विष्णुपदी कहते हैं, त्रिपथगा कहते हैं, देवपगा भी कहते हैं और जाह्नवी भी कहते हैं गंगा को। आजकल गणेश जी का दिन चल रहा है तो क्या कहते हैं? लंबोदर, मूस वाहन, भवानी नंदन, विनायक, गजानन, मोदक प्रिय भी कहते हैं। गज माने होता है हस्ती, सिंदूर ये भी बहुत पूछा है, मानतक, मानतंग, मानतंग भी पूछा हुआ है गज के लिए। कुंभी, नाग, हाथी, वितुंड भी पूछा हुआ है, कुंजर भी पूछा हुआ है, करी और द्वीप भी कहते हैं। ठीक है। खर माने होता है गधा, ये भी पूछा हुआ है, गधा, धूसर, गर्दभ, चक्री वाहन, रामभक, लंबकर्ण, वैशाख नंदन। वैशाख नंदन भी हम गधे को कहते हैं, ये भी। इसके बाद चंदन है, मंगल, मलयज, श्रीखंड के रूप में स्वीकार करते हैं। चांदी को क्या क्या कहते हैं? रजत, रूपा, रौप्या, रूपक। चरित्र माने चरित्र माने होता है आचार, सदाचार, शील और आचरण होता है। चिंता को हम फिक्र, सोच और ऊहापोह भी कहते हैं। चौकीदार को आरक्षी, पहरेदार, पहरी, गारत और गश्तकार भी कहते हैं। जो चोटी होती है उसे श्रृंग, तुंड, शिखर, परकोटी भी कहते हैं। परकोटी माने भी होता है चोटी। चक्र माने पहिया, चाक और चक्का होता है। इसी तरह जो चिकित्सा होता है उपचार, इलाज, दवा दारू होता है। चतुर माने कुशल, नागर, प्रवीण, दक्ष, निपुण, योग्य, होशियार, चालाक और सयाना होता है। जो चंद्र होता है वो सोम, राकेश, रजनीश, राकपति, चांद, हिमांशु भी चंद्रमा को कहते हैं, है ना, सही बात है। चांदनी जो होती है वो चंद्रिका, ज्योत्सना, कौमुदी, कुमुदलता, जो जमुनाई अमृत वर्षिणी भी कहते हैं, है ना, ये कहते हैं। इसके बाद जो आता है जननी, माँ, माता, माई, मैया, अंबा, अंबा। जीव जो होता है, जीव, प्राणी, देहधारी, जीवधारी। जिज्ञासा, उत्सुकता, उत्कंठा, कुतूहल कहते हैं। जंग का, जंग को क्या क्या कहते हैं? युद्ध, रण, समर, विश्व, भुवन, मृत्युलोक कहते हैं। जंग, युद्ध, रण, समर, विश्व, भुवन, मृत्युलोक भी कहते हैं। जल माने, जल माने होता है सलिल, उदक, तोय, अम्बु, पानी, नीर, वारी, पय, अमृत, जीवक, रस कहते हैं। जहाज को जलयान, वायुयान, विमान, पोत और जलवाहन भी कहते हैं। जानकी माने क्या होता है? वैदेही, मैथिली, सीता, रामप्रिया, जनक दुलारी, जनक नंदिनी कहते हैं। जुटाना माने होता है बटोरना, संग्रह करना, जुगाड़ करना, एकत्र करना, जमा करना। जोश माने होता है आवेश, साहस, उत्साह, उमंग, हौसला। जोश, आवेग, साहस, उत्साह, उमंग, हौसला। और जीव का होता है जिह्वा, रसना, रसज्ञता, चंचलता। और जमुना का होता है सूर्य तनया, याद कर लेना, जमुना का बहुत बार पूछा है, सूर्य सुता, सूर्य तनया, कालिंदी, अर्कजा भी जमुना जी को कहते हैं और कृष्णा भी कहते हैं। ठीक है भाई। नेक्स्ट है टीका माने भाष्य, वृत्ति, विवृत्ति, व्याख्या, भाषांतरण। टक्कर का होता है भिड़ंत, सघंत, समाघात, ठोकर। टोल का होता है समूह, मंडली, जत्था, झुंड, चटसाल, पाठशाला। ये किसके लिए होता है? टोल के लिए होता है। तीस का मतलब होता है साल, कसक, शूल, शुक्त, चषक, दर्द, पीड़ा। ये आजकल कहते हैं ना, दर्द हो रहा है, पीड़ा हो रहा है, तो इसे टीस कहते हैं। टेढ़ा माने होता है बंक, कुटिल, तिरछा, वक्र, कठिन, पेचीदा, मुश्किल, दुर्गम। टंच माने होता है शूम, कृपण, कंजूस, निष्ठुर, है ना, सूम, है ना। ठंड का मतलब होता है शीत, ठिठुरन, सर्दी, जाड़ा, ठंडक। ठेस का आघात, चोट, ठोकर और धक्का। जब आपको ठेस लगती है तो क्या कहते हैं उसको? आघात लग गया, चोट लग गया, ठोकर लग गया या धक्का लग गया। हम्म? इसी तरह ठौर माने होता है ठिकाना, स्थल और जगह होता है। ठग माने होता है जालसाज, प्रवंचक, वंधक, प्रचा, प्र, प्रचारक। हम्म? और ठाठ माने होता है क्या? आडंबर, सजावट और वैभव के रूप में स्वीकार करते हैं। ठीक है। इसके बाद है तन। तन माने होता है शरीर, काया, जिस्म, देह, वसु। तपस्या माने होता है साधना, तप, योग, अनुष्ठान। तरंग माने होता है हिलोर, लहर, उर्मी, मौज और वीची। तरु माने क्या होता है? वृक्ष, पेड़, विटप, पादप, ये भी पूछा हुआ है। द्रुम, देख द्रुमो, द्रुमों की है ना, तो द्रुम दरख्त, पादप, ये आपसे पूछता है किसके लिए? तरु। तलवार को क्या कहते हैं? असी, खड़ग, सिरोही, सिरोही, चंद्रहास, कृपाण, शमशीर, शमशीर भी करावल, करावल और करौली, करौली भी कहते हैं। तम माने होता है अंधकार, तिमिर, अंधेरा, तमसा। और तरुणी माने क्या होता है? युवती, मनोज्ञा, सुंदरी, यौवनवच्छी, प्रमादा और रमणी। प्रमदा, प्रमदा शब्द पूछा हुआ था तरुणों के लिए जो है प्रमदा शब्द और रमणी शब्द है ना। ये तारा माने नखत, उड़ुगण, नक्षत्र और तारक कहते हैं। तंबू माने होता है खेमा, शिविर, डेरा। तंबू माने होता है डेरा, खेमा, शिविर। तस्वीर माने होता है चित्र, फोटो, प्रतिबिंब, प्रतिकृति, आकृति कहते हैं, है ना। तालाब का क्या कहते हैं भाई? जलाशय, सरोवर, ताल, सर, तड़ाग। सर पूछा हुआ है आपसे, शर, हम्म, तड़ाग, जलधर, सरसी, पद्माकर तालाब को कहते हैं। इसी तरह तालमेल माने होता है समन्वय, संगति, सामंजस्य। तरकारी माने होता है साग, सब्जी, भाजी। तूफान माने झंझावात, अंधड़, आंधी, प्रभंजन। त्रुटि माने होता है अशुद्धि, भूल चूक और गलती। हम लोगों से जीवन में गलती होती रहती है, है ना। थकान, क्लांति, श्रांति, थकावट, थकन। थोड़ा माने कम, जरा, अल्प, स्वल्प, न्यून। था माने अंत, छोर, सिरा, सीना। थोथा माने क्या होता है? खाली, खोखला, रिक्त, छूछा। हम्म, थल माने होता है धरती, जमीन, पृथ्वी, भूतल, भूमि। धनुष माने चाप, धनु, सारासन, पिनाक, ये भी पूछा हुआ है। पिनाक धनुष के लिए पिनाक कहते हैं, कोणद कहते हैं, कमान कहते हैं, विशिखासन कहते हैं, है ना। धीरज माने धीरता, धीरत्व, धैर्य, धारण, धृति। <coughs> धरती, धरा, धरणी, पृथ्वी, क्षिति, वसुंधरा, अवनी, मोदिनी। धुंध माने होता है कुहरा, निहार, कुहासा। ध्वस्त, नष्ट, भ्रष्ट, खंडित, ध्वस्त करना। धूल माने क्या होता है? रज, खेहट, मिट्टी, गर्दभ, धूली। और ध्रुव माने होता है अटल, स्थिर, निश्चित, दृढ़। धंधा माने होता है रोजगार, व्यापार, कारोबार और व्यवसाय। धनुर्धर, धन्वी, तीरंदाज, धनुर्धारी, निसंगी, ये बहुत पूछा हुआ है। निसंगी शब्द जो है किसके लिए? धनुर्धर के लिए। धावक कौन होता है, है ना। तो इस तरह से इसको पूछा हुआ है। न नदी को क्या कहते हैं? सरिता, दरिया, अपगा, तटनी, सलीला, स्रोतस्विनी, कल्लोलिनी। नमक का होता है लवण, लोन, रामरस, नोन। नया होता है नव्य, नवीन, नूतन, आधुनिक, अभिनव, अर्वाचीन, नव, ताजा। नाश का होता है समाप्ति, अवसान, विनाश, संहार, ध्वंस, नष्ट, भ्रष्ट।
नित्य हमेशा, रोज, सनातन, सर्वदा, सदा, सदैव, चिरंतन, शाश्वत को भी नित्य कहते हैं। ये भी पूछा हुआ है शाश्वत शब्द, और सर्वदा माने भी होता है शाश्वत या नित्य होता है। जो नियम का होता है विधि, तरीका, विधान, ढंग, कानून, रीति। नील कमल होता है इंद्रवीर, नीलांबुज, नील सरोज, उत्पल। उत्पल भी पूछा है, नील कमल को उत्पल भी कहते हैं, अस्थि कमल, कुवलया भी कहते हैं। इसी तरह नौका को क्या कहते हैं? तरणी कहते हैं। तरणी डूबी थी हमारी ताल में, तो डोंगी भी कहते हैं, नाव भी कहते हैं, जलयान, नैया, तरी भी कहते हैं। नारी माने स्त्री होता है, महिला होता है, रमणी होता है, वनिता होता है, वामा होता है, अबला होता है, औरत होता है, है ना। निंदा माने अपयस, बदनामी, बुराई, बदगोई, कुत्सा, है ना। पत्थर माने पाहन, प्रस्तर, संग, अश्म, पाषाण। पति माने स्वामी, कांत, भर्तरा, भरतार, बल्लभ, भर्ता, ईश कहते हैं। इसी तरह पत्नी को क्या कहते हैं? दुल्हन, अर्धांगिनी, गृहिणी, चित्र्या, दारा, जोरू और गृहलक्ष्मी। जोरू। पथिक माने होता है राही, बटा, बटाऊ, पथी, मुसाफिर, बटोही। कौन दिशा में बटोही चल रहा है, है ना, ऐसा गाना आता है। पंडित का विद्वान, सुधी, ज्ञानी, वीर, कोविद, प्रज्ञा। परशुराम, भृत्युसुत, जमदाग्नि, भार्गव, परशुधर, भृगुनंदन, रेणुका, तनय। पर्वत माने होता है पहाड़, अचल, सैग, नाग, धूसर, धूसर, मेरु, माहिधीर, गिरी। पवन का होता है समीर, अनिल, मारुत, वात, पवमान। पवमान भी पूछा हुआ है आपसे। वायु और बयार भी कहते हैं। पवित्र का पुनीत, पावन, शुद्धि, शुचि, साफ, स्वच्छ भी कहते हैं। तो आज के शब्दों का जो आपने पढ़ा, पर्यायवाची, महत्वपूर्ण पर्यायवाची शब्दों को पढ़ा, याद के लिए आप लोगों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसको लिख करके याद कर लीजिए।